ओके हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? मैं वीसी और आप देख रहे हैं born to invest YouTube channel. तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं intraday strategy के बारे में। आपको इसमें यहाँ से बताया जाएगा कैसे इसमें स्टॉक सिलेक्ट करने हैं, आपको स्क्रीनर भी दिया जाएगा जिससे आप क्या है कि स्टॉक सिलेक्शन करने में आपको और भी आसानी हो और आप इसमें कहाँ एंट्री लेना है, कहाँ स्टॉप लॉस लगाना है वो भी बताया जाएगा। तो अगर आपको इस स्ट्रेटेजी का प्रॉपर बेनिफिट उठाना है तो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक इस वीडियो को जरूर देखिए। और अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते। और जो बाजू में घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजिए, जिसको आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो पहले हम बात कर लेते हैं कि ये जो स्ट्रेटेजी है वो गैप एनालिसिस के ऊपर बनाई गई है और इसमें जो हम यूज़ कर रहे हैं वो गैप फिलिंग एनालिसिस यूज़ कर रहे हैं। मतलब आपने देखा होगा कि बहुत सारे स्टॉक में क्या होता है कि एक गैप बन जाता है, बाद में वो क्या करता है गैप बनाए, मतलब गैप अप और गैप डाउन हुआ लेकिन उससे उल्टा चला जाता है। तो वो जो गैप फिलिंग वाली स्ट्रेटेजी होती है वही हम इसमें यूज़ करने वाले। बहुत अच्छी और इजी है स्ट्रेटेजी है और इसकी एक्यूरेसी भी ज़्यादा है। तो स्टार्टिंग से लेके एंड तक पहले प्रॉपर देखिए, अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा तो प्रॉपर फिर से देखिए, एक बार समझ में आ जाए बाद में ही कोई आप अपनी ट्रेडिंग में इसको यूज़ कीजिए। तो अभी करना क्या है, तो पहले हमें क्या चाहिए, कोई भी स्ट्रेटेजी के लिए पहले चाहिए हमें ट्रेंड। तो पहले आपको ट्रेंड फाइंड करना है। मान लेते हैं कि आज का ट्रेंड अप ट्रेंड है, आज का ट्रेंड डाउन ट्रेंड है, तो आप कैसे पता लगाओगे कि आज का ट्रेंड क्या होगा? तो नॉर्मली अगर आपको क्या है कि एक ट्रेंडिंग मार्केट है ऐसा पता है तो आप वहां से आइडिया लगा सकते हो, नहीं तो क्या कीजिए, आपको अगर ट्रेंडिंग मार्केट है नहीं है, साइडवे है वो पता नहीं है और आज का मार्केट कैसे रहने वाला है वो पता नहीं है, तो क्या कीजिए, आप निफ्टी की पहली पाँच मिनट की कैंडल ले लीजिए, जैसा उसका ट्रेंड वही हम ऐसा एज्यूम करेंगे कि पूरा दिन वही ट्रेंड रहेगा। मान लेते हैं कि निफ्टी की पहली पाँच मिनट की कैंडल बुलिश कैंडल है, तो हम ऐसा ही मानेंगे कि आज का जो दिन है वो बुलिश ट्रेंड में रहने वाला है। अगर निफ्टी की पहली पाँच मिनट की कैंडल बियरिश है तो हम ऐसा मानेंगे कि आज का जो ट्रेंड रहने वाला है वो डाउन ट्रेंड रहने वाला है। तो इसमें आपको सिंपल सा यही करना है कि पहली निफ्टी की पाँच मिनट की कैंडल देखो और उससे एक ट्रेंड का आइडिया लगाओ। अभी मान लेते हैं कि आपको ट्रेंड आइडिया लग गया, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिसको क्या है कि प्रॉपर नहीं पता, तो मैं एक बार बता देता हूँ। अगर निफ्टी की पहली पाँच मिनट की कैंडल ऐसी है, मतलब ग्रीन कलर की अच्छी बॉडी वाली है, उसमें शेडो ही नहीं, तो हम उसको बुलिश कैंडल मानेंगे। या तो एक मीडियम बॉडी है और थोड़ी थोड़ी शेडो है तब भी हम उसको बुलिश कैंडल मानेंगे। और बाद में आता है कि आपको एक हैमर जैसी कैंडल देखने को मिले, मतलब ऊपर छोटी सी बॉडी और नीचे की साइड एक लंबी सी शेडो देखने को मिले, फिर भी हम इसको बुलिश कैंडल ही मानेंगे। समझ गए? हैमर में हम कलर नहीं देखते, सो आपको अगर यह हैमर ग्रीन कलर का मिले या रेड कलर का मिले हम उसे बुलिश कैंडल ही मानेंगे। तो अगर निफ्टी की पहली पाँच मिनट की कैंडल में ये तीन में से कोई भी एक कैंडल मिली तो आप इसे बुलिश ट्रेंड मानोगे आज के लिए। अगर बियरिश है तो कैसे पता लगे? तो बियरिश में क्या होता है, पूरी रेड कलर की बॉडी या तो रेड कलर की बॉडी, ऊपर नीचे थोड़ी सी शेड। और लास्ट में आता है इन्वर्टेड हैमर। इसमें क्या होता है, नीचे एक छोटी सी बॉडी होती है और उसके ऊपर एक लॉन्ग शेडो होता है। अगर ऐसे मिले तो हम इसको इन्वर्टेड हैमर मानेंगे। इन्वर्टेड हैमर में भी आपको कलर नहीं देखना है, मतलब अगर ये ग्रीन कलर का है फिर भी हम बियरिश मानेंगे, रेड कलर का है फिर भी हम बियरिश मानेंगे। तो इसमें से कोई भी एक कैंडल मिले तो आप इसको बियरिश कैंडल मानोगे। ये ओनली निफ्टी में देखना है। ऐसे देख के आपने एक ट्रेंड पता लगा लिया। अभी बाद में क्या करना है वो देखते हैं। एक बार आपको ट्रेंड पता चल गया आज का कौन सा ट्रेंड रहने वाला है, बाद में आपको करना है स्टॉक सिलेक्शन। अभी वो स्टॉक सिलेक्शन कैसे होता है, तो सिंपल सी बात है, आपको स्टॉक सिलेक्शन के लिए यहाँ से स्क्रीनर भी मिल जाएगा, मतलब कैसे स्टॉक सिलेक्ट करना है वो भी बताया जाएगा। और क्या है कि आप मैन्युअली भी स्टॉक सिलेक्ट कर सकते हो। तो पहले होता है बुलिश ट्रेंड के लिए। तो अगर बुलिश ट्रेंड है आज का, मान लेते कि पहली पाँच मिनट की निफ्टी की कैंडल बुलिश कैंडल मिली, तो अभी हमें क्या करना है, तो हमें जो आपके स्टॉक में से जो गैप डाउन वाले स्टॉक है वो सिलेक्ट करने। अभी इसका मतलब क्या हुआ, गैप डाउन वाले स्टॉक, तो मतलब क्या हुआ कि पिछला जो क्लोजिंग था इससे आज की ओपनिंग गैप डाउन हुई है, मतलब डाउन साइड हुई है। ऐसे स्टॉक आपको सिलेक्ट करने। अभी ये गैप कितना होना चाहिए, तो जब मार्केट नॉर्मल है, वोलेटिलिटी कम है, तब आप मिनिमम वन परसेंट गैप डाउन वाले स्टॉक सिलेक्ट कर सकते हो और उससे ज़्यादा, मतलब वन परसेंट और उससे ज़्यादा वाले। अगर मार्केट ज़्यादा वोलेटाइल है तो आपको मिनिमम टू परसेंट गैप डाउन वाले स्टॉक सिलेक्ट करने हैं और उससे भी ज़्यादा आप कर सकते हो। तो नॉर्मल सी बात है, बुलिश ट्रेंड हो तो आपको गैप डाउन वाले स्टॉक सिलेक्ट करने, जब मार्केट नॉर्मल हो तो वन परसेंट मिनिमम गैप रखना है, अगर मार्केट ज़्यादा वोलेटाइल हो तो मिनिमम टू परसेंट हमें गैप चाहिए। अगर मार्केट बियरिश ट्रेंड में है तब क्या करना है, जब मार्केट बियरिश ट्रेंड में हो तब आपको गैप अप वाले स्टॉक सिलेक्ट करना है। मतलब कि निफ्टी की पहली कैंडल अगर आपको बियरिश मिल गई, समझ गए, उसने सजेस्ट किया कि आज रहने वाला है ट्रेंड डाउन, तो आपको सिलेक्ट करना है गैप अप वाले स्टॉक। एक बार गैप अप वाले स्टॉक सिलेक्ट करना है और कितना गैप होना चाहिए आगे हमने बात कर ली है वही कि अगर मार्केट नॉर्मल है तो मिनिमम वन परसेंट गैप, अगर मार्केट ज़्यादा वोलेटाइल है तो मिनिमम टू परसेंट गैप अप वाले स्टॉक आपको सिलेक्ट करने हैं। ये हो गया आपका स्टॉक सिलेक्शन। अभी ये स्टॉक मैन्युअली भी आप सिलेक्ट कर सकते हो और आप स्क्रीनर के साथ भी स्टॉक सिलेक्ट कर सकते हो। तो अभी हम बात कर लेते हैं उसकी कि कैसे हम स्टॉक सिलेक्ट करें स्क्रीनर के साथ। और दोस्तों अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं स्टॉक सिलेक्शन के बारे में। तो पहले हम बाइंग साइड वाले मतलब बुलिश ट्रेंड के लिए देखेंगे, बाद में बियरिश ट्रेंड के लिए देखेंगे।
तो पहले आपको क्या करना है, ये ट्रेडिंग व्यू का प्लेटफॉर्म है, अगर आप यूज़ कर रहे हो तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं यूज़ कर रहे हो तो आप इसको यूज़ करना स्टार्ट कर दो। अगर इसमें वर्क करना है, अगर वो भी नहीं करना है तो उसके अलावा दो और हमारे पास सॉल्यूशन है इसके। एक बार आप जब ट्रेडिंग व्यू में आ जाओगे तो साइड में आपको वॉच लिस्ट मिलती है, अगर नहीं मिल रही तो एक बार ये अपर वाला है वहाँ क्लिक करो तो ऑटोमेटिकली वॉच लिस्ट खुल जाएगी। तो आपको इसमें निफ्टी हंड्रेड के स्टॉक डाल देने, आप इससे भी ज़्यादा अगर देख सकते हो तो वो भी डाल सकते हो, मतलब अगर ज़्यादा स्टॉक चाहिए तब तो आपको इधर निफ्टी हंड्रेड या आपको जो सही लगे वो स्टॉक यहाँ डाल सकते हो। बाद में आपको क्या करना है, वो सब स्टॉक को इधर एक रेड फ्लैग कर देना, जितने भी स्टॉक है उसको रेड फ्लैग कर दो, समझ गए। आपको इधर मैन्युअली ऐड करना पड़ेगा तो एक बार ऐड कर लो, बाद में कोई दिक्कत नहीं। एक बार ऐड कर लिया मैन्युअली, इसको क्या है कि फ्लैग दे दो। और इसमें जिसमें न्यूज़ है वो स्टॉक यूज़ नहीं करने, मतलब एक एग्जांपल की ओर देखूँ तो आपको यस बैंक जैसे स्टॉक नहीं सिलेक्ट करने हैं, आइडिया वोडाफोन जैसे स्टॉक नहीं सिलेक्ट करने, समझ गए। एक बार वॉच लिस्ट ऐड हो गई, बाद में उसको टिक कर दिया। बाद में आपको क्या करना है कि नीचे देखो एक स्टॉक स्क्रीनर या तो स्क्रीनर करके आएगा, अगर स्क्रीनर है तो स्टॉक स्क्रीनर कर लेना। तो जब आप पहली बार इधर आओगे तो आपको इधर सभी स्टॉक देखने को मिलेंगे, लेकिन हमें क्या करना है कि ये टिकर वाले स्टॉक ही देखने हैं। तो आपको क्या करना है, इधर एक टिकर करके ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है। सो आपको क्या होगा इधर कि ओनली ये टिकर वाले स्टॉक में ही आप क्या है कि चेंज कर सकते हो, मतलब जो आपको चाहिए ऐसा कुछ कर सकते हो, समझ गए। मतलब एक एनालिसिस टाइप होता है, स्क्रीनर टाइप होता है, वो आपको टिकर वाले में ही सब देखने को मिलेगा। तो अभी क्या करना है, टिकर वाले हमारे पास स्टॉक आ गए। अभी देखो इधर है ओवरव्यू, वहीं आपको ओवरव्यू रखना है। बाद में जो ये है कॉलम सेटअप, उस पर क्लिक करना है और इसमें से जो आपको चाहिए वो रखना है, बाकी सब निकाल देना है। तो मेरे को जो चाहिए वो मैं रखूँगा, मैं सब निकाल देता हूँ। अभी क्या है कि मेरे को कुछ नहीं चाहिए, ओनली मेरे को क्या फाइंड करना है कि किसमें गैप हुआ, समझ गए। सो ये क्या करते हैं, हम सभी निकाल देते हैं और इधर हम लिखते हैं गैप। एक बार आप गैप लिखोगे तो आपको इसमें देखने को मिल जाएगा गैप परसेंटेज। अभी आपको ये लगा लेना है। ये क्या करेगा कि जिसमें गैप हुआ था वो आपको बताएगा। और इधर आपको टाइम फ्रेम में वन डे ही रखना है, नहीं तो आप क्या है कि वन वीक करोगे तो जो पहला मंडे था वहाँ से ये दिखाएगा। सो आपको वन डे ही इसमें रखना है। एक बार वन डे कर दिया, सब कुछ इधर गैप आ गया, तो आपको इसमें बताएगा कितने में ये गैप अप और गैप डाउन ओपन हुए थे। तो अब ये मान लेते कि आपको चाहिए बुलिश के लिए, तो क्या करना है, तो आपको चाहिए गैप डाउन वाले स्टॉक, तो इसको गैप डाउन वाले स्टॉक में सिलेक्ट कर लो। मतलब ये गैप पे क्लिक करोगे तो आपको ये आ जाएगा। देखो अभी गैप डाउन वाले स्टॉक आ गया, इंफ्राटेल माइनस टू परसेंट था, ये सब कुछ आपको दिखाएगा। तो अभी आपको इधर गैप अप और गैप डाउन वाले स्टॉक मिलेंगे, लेकिन आपको सिलेक्ट वही करना है मार्केट जैसा है। अगर मार्केट की सिचुएशन ज़्यादा वोलेटाइल है तो ज़्यादा गैप वाले स्टॉक सिलेक्ट करने हैं। तो ये बुलिश के लिए तो आपको मिनिमम माइनस टू परसेंट चाहिए, समझ गए। अगर नॉर्मल मार्केट है तो माइनस वन मिनिमम, अगर हम क्या है कि बियरिस्ट के लिए बात करें तो इसमें हमें चाहिए गैप अप, तो एक बार इधर क्लिक करोगे तो फिर से गैप अप वाले स्टॉक आ जाएंगे। तो अभी जो क्राइटेरिया में आता है आपका स्टॉक सिलेक्शन वो सिलेक्ट करो, मतलब मार्केट ज़्यादा वोलेटाइल है तो टू परसेंट रखो, कम वोलेटाइल है तो वन परसेंट रखो मिनिमम, समझ गए। तो अभी हम बात कर लेते हैं, आपको ट्रेडिंग व्यू यूज़ करना पसंद नहीं है तब मैं कैसे स्टॉक सिलेक्ट करूँ, तो उसके लिए आपको क्या है कि एक चार्ट लिंक वेबसाइट है वहाँ पे जाना होगा। यहाँ मैंने एक स्क्रीनर बना के रखा है, तो आपको इधर सर्च करना पड़ेगा born to invest gap filling, तो आपको ये स्क्रीनर मिल जाएगा, आपको ऐड कर लेना है। तो इसमें आपको अगर बियरिश ट्रेंड वाले चाहिए तो पहले तीन ऑन रखो, बाकी के तीन ऑफ रखो और इधर से रन स्कैन कर दो तो आपको इधर मिल जाएगा। ओके, मान लेते कि मेरे को अभी चाहिए बुलिश ट्रेंड के लिए, तो नीचे के तीन ऑन रखो और रन स्कैन करो तो मिल जाएगा। अभी हम एक डेमो देख लेते हैं, इसमें क्या है कि इस दिन नहीं कोई स्टॉक मिले थे, मतलब बुलिश वाले नहीं थे, तो मैं इसको ऑफ कर देता हूँ और क्या है कि बियर इसको ऑन कर लेता हूँ। इधर से ऑन ऑफ होगा, आपको ये कर लेना है। सो आपको आइडिया आ जाएगा, एक बार यूज़ करोगे तो आइडिया आ जाएगा, और जो यूज़ करते हैं चार्ट लिंक वगैरह तो उसको तो आइडिया होगा ही। इधर से रन स्कैन कर दो तो देखो इधर नीचे स्टॉक मिल जाते हैं, तो ऐसे इधर से स्टॉक सिलेक्ट होते हैं। अभी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ऐसा बोलते हैं कि मेरे पास क्या है कि लैपटॉप पीसी वगैरह नहीं है, तब मेरे को कैसे स्टॉक सिलेक्ट करना है, तो उसके लिए भी हमारे पास सॉल्यूशन है। तो वो मार्केट पल्स में से स्टॉक सिलेक्ट कर सकते हैं। तो अभी हम उसके बारे में बात कर लेते हैं।
तो पहले आपको अपने मोबाइल में मार्केट पल्स एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेनी है। जिसके पास ये एप्लीकेशन नहीं है वो मार्केट पल्स जो हमारे गूगल प्ले स्टोर है उसमें सर्च कीजिए तो आपको ये एप्लीकेशन मिल जाएगी। अभी मैं इसको ओपन कर लेता हूँ, उसके बाद क्या करना है वो देख लेते हैं। एक बार ओपन कर लोगे तो ऐसा इसका इंटरफेस आएगा, नीचे स्क्रीनर लिखा हुआ है उस पर आपको क्लिक करना है, बाद में जाना है ऑल स्कैन। एक बार ऑल स्कैन में जाओगे तो बाद में आपको जाना है प्राइस स्कैन, उसके बाद उसके बाद आपको जाना है गैप अप और गैप डाउन। वो जाने के बाद आपको इधर मिलेगा कौन से आपको स्टॉक सिलेक्ट करने। तो अगर गैप अप वाले स्टॉक सिलेक्ट करने तो गैप अप में जाना है, वहाँ जाओगे तो इधर देखो तीन लिखा है, मतलब ये तीन परसेंट जितना गैप अप हो गए वो स्टॉक दिखाएगा। तो आप इसे चेंज कर सकते हो, जितना आपको गैप चाहिए आप वहाँ से सिलेक्ट करोगे और उसके बाद इसको सेवन रन करोगे। यहाँ आपको इसकी स्टॉक की वॉच लिस्ट मिलेगी। अगर इसमें से आपको क्या है कि मान लेते हैं कि मेरे को निफ्टी हंड्रेड के स्टॉक चाहिए, तो इधर क्या करना है, फिल्टर पे जाना है, आपको इधर से निफ्टी फाइव हंड्रेड निकाल के निफ्टी हंड्रेड लगाना है और बाद में अप्लाई कर देना है। तो इसे आपको वहाँ इसके स्टॉक मिल जाएंगे। बाद में अगर गैप डाउन वाले तो सेम सिचुएशन, वहाँ जाओ, जितना स्टॉक गैप डाउन चाहिए वो सिलेक्ट करो, सेवन रन, और कौन से में चाहिए वो सिलेक्ट कर लो। तो ये से आप क्या है कि अपने मोबाइल से भी गैप अप और gap down stock easily find कर सकते हो।
तो ये हो गई बात स्टॉक सिलेक्शन की। अभी हम देख लेते हैं जो हमारा मेन पॉइंट है, कैसे आपको बाइंग एंड सेलिंग करनी है। तो पहले हम बाइंग सेटअप देख लेते हैं, बाद में हम सेलिंग सेटअप देखेंगे। तो बाइंग के लिए पहले आपको क्या चाहिए कि अप ट्रेंड चाहिए, मतलब आज का ट्रेंड हम ऐसा मानेंगे कि बुलिश रहने वाला है। सो इसके लिए आप निफ्टी के पहले पाँच मिनट की कैंडल देखोगे वो बुलिश होगी। उसके बाद आपको क्या करना है, बुलिश कैंडल निफ्टी की मिल जाए, बाद में आपको स्टॉक सिलेक्ट करने हैं जो मिनिमम वन या टू परसेंट गैप डाउन हो, ऐसे स्टॉक भी सिलेक्ट कर लिए। अभी आपको क्या करना है, अभी आपको वो स्टॉक में देखना है कि वो स्टॉक में पहली पाँच मिनट की कैंडल बुलिश होनी चाहिए, मतलब ग्रीन कलर की होनी चाहिए, अच्छी बॉडी होनी चाहिए और हो सके उतनी शेडो कम होनी चाहिए। ऐसा अगर सेटअप मिल जाता है तो आप क्या करोगे, वो जो पहले पाँच मिनट की कैंडल होगी उसके हाई के ऊपर आप बाय करोगे, उसके लो के नीचे आप अपना स्टॉप लॉस लगाओगे। ओके, तो ये हो गई एंट्री एंड स्टॉप लॉस की बात। अभी टारगेट कितने रखेंगे, तो मिनिमम आपको इसमें वन जेम टू टारगेट लेके जाना है, वो भी स्टॉप लॉस शिफ्टिंग के साथ। अभी ये स्टॉप लॉस शिफ्टिंग कैसे करके जाना है वो जब हम इसके एग्जाम्पल देखेंगे वहां मैं आपको बता दूंगा, सो उसकी भी कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हो गया आपका बाइंग सेटअप। सिंपल निफ्टी की पहली पांच मिनट की कैंडल को देखना है, अगर वो बुलिश है तो आपको गैप डाउन वाले स्टॉक सिलेक्ट करने हैं, गैप डाउन वाले स्टॉक सिलेक्ट हो जाए, बाद में देखना है कि वो स्टॉक में पहली पांच मिनट की कैंडल प्रॉपर बुलिश होनी चाहिए, मतलब अच्छी बॉडी और हो सके उतनी कम शेडो। ऐसा जब मिल जाता है तो आप वो पांच मिनट कैंडल के हाई के ऊपर बाय करोगे और उसके लो के नीचे स्टॉप लॉस लगाओगे। तो अभी हम बात कर लेते हैं सेलिंग सेटअप के बारे में। अभी सेलिंग सेटअप में क्या होगा, पहली पांच मिनट की कैंडल निफ्टी में आप देखोगे वो बियरिश होनी चाहिए। ऐसा मिल जाए तो आप क्या करोगे, गैप अप वाले स्टॉक सिलेक्ट करोगे, वन परसेंट या टू परसेंट जैसी मार्केट वोलेटाइल, ऐसे आप स्टॉक सिलेक्ट करोगे। बाद में क्या करोगे, वो जो गैप अप वाले स्टॉक है उसमें देखोगे पहली पांच मिनट की कैंडल रेड कलर की होनी चाहिए, अच्छी बॉडी होनी चाहिए, हो सके उतनी कम शेडो होनी चाहिए। ऐसा जब मिल जाता है तब आप क्या करोगे, वो कैंडल के लो के नीचे आप सेल करोगे, हाई के ऊपर आप अपना स्टॉप लॉस लगाओगे। ऐसे जब करोगे तब आपकी एंट्री होगी। तो ये हो गई आपकी एंट्री एंड स्टॉप लॉस, और इसमें भी वन जेम टू ही टारगेट रखना है और स्टॉप लॉस शिफ्टिंग के साथ आगे बढ़ना है। अभी ये जो स्ट्रेटेजी है, अभी इसको अवॉइड कब करना है वो बात कर लेते हैं। ऐसा नहीं होता कि ये डेली यूज़ होता है। हाँ, आपको क्या है कि अगर मार्केट नॉर्मल रहा तो ये डेली यूज़ होगा, लेकिन जब अभी का मार्केट है वैसे देखें तो ये डेली आपको क्या है कि यूज़ नहीं होता। सो सिंपल सी बात है, इसको अवॉइड कब करना है ये देख लेते। तो ये जो स्ट्रेटेजी है, पहले तो जब मार्केट अपना निफ्टी बहुत ज़्यादा गैप अप और गैप डाउन हो जाए तब आपको इसको अवॉइड करना है। सिंपल सी बात है, जब निफ्टी हमारा बहुत ज़्यादा पहले से गैप अप और गैप डाउन हो जाए, सो जो स्टॉक होंगे वो मोस्टली उसको ही फॉलो करेंगे।
समझ गए? सो पहली बात, जब मार्केट अपना निफ्टी अपना बहुत ज़्यादा गैप अप और गैप डाउन हो जाए तब आपको इसको अवॉइड करना है। दूसरी बात कि निफ्टी की पहली पाँच मिनट की कैंडल अगर स्पिनिंग टॉप बना देती है तब भी आपको इसको अवॉइड करना है। अभी स्पिनिंग टॉप क्या होता है तो आपने देखा होगा बहुत सारी ऐसी कैंडल होती है जिसमें आपको बीच में छोटी सी बॉडी देखने को मिलेगी और अपर नीचे दोनों साइड ज़्यादा शेडो देखने को मिलेगी, इसको हम स्पिनिंग टॉप बोलते हैं। अगर ऐसी कैंडल भी मिल जाए तब भी आपको इसमें एंट्री नहीं लेनी है। सिंपल सी बात है, स्पिनिंग टॉप पहली पाँच मिनट की कैंडल पे निफ्टी में दिखे तब आपको इसमें एंट्री लेनी नहीं है। तो ये हो गई दो ऐसी सिचुएशन जहां आपको ये स्ट्रेटेजी यूज नहीं करनी है। लेकिन आपने बहुत बार ऐसा देखा होगा कि निफ्टी ही अपना बहुत ज़्यादा गैप अप और गैप डाउन हो जाता है और वो खुद ही क्या है कि गैप फिलिंग करने आता है, तब क्या करना है? तो सिंपल सी बात है, आपने देखा कि ये निफ्टी आज बहुत ज़्यादा गैप अप और गैप डाउन हो गया, मान लेते हैं कि गैप अप हो गया है, तो अभी ये बहुत ज़्यादा गैप अप हो गया और पहली कैंडल निफ्टी की रेड हो गई, तभी आपको ये स्ट्रेटेजी को यूज़ कर सकते हो। और जब गैप डाउन होता है और पहली कैंडल अगर प्रॉपर ग्रीन बना देती है तब भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। इन सिंपल, जब अपना निफ्टी गैप फिलिंग करने आ रहा हो तब आप ये स्ट्रेटेजी यूज़ कर सकते हो। मतलब मान लेते हैं कि बहुत ज़्यादा गैप अप हो गया निफ्टी का, गैप अप होने के साथ पहली रेड बनाता है तब, या तो बहुत ज़्यादा गैप डाउन होने के बाद ग्रीन बनाता है तभी आप इसे यूज़ कर सकते हो। समझ गए? अगर ये गैप अप के साथ ग्रीन कैंडल बनाता है तो नहीं यूज़ करना है, गैप डाउन के साथ रेड कैंडल बनाता है तब भी नहीं यूज़ करना है। तो ये हो गया आपका गैप थियरी के ऊपर intraday strategy. बहुत ही अच्छी स्ट्रेटेजी है, एक बार आप इसे यूज़ करके देखो। पहले पेपर ट्रेडिंग से स्टार्ट करो, बाद में जब आपको कॉन्फिडेंस आ जाए, आपको पता चल जाए कि नहीं ये अच्छी स्ट्रेटेजी है, बाद में आप इसको यूज़ कर सकते हो। हम थोड़े इसके एग्जाम्पल भी देख लेते हैं, सो और ज़्यादा आपको बेटर आइडिया है कि कैसे इस पर आपको वर्क करना है। हम जो हमारा पिछला वीक है वो पूरा वीक एनालिसिस करेंगे और उसमें देखेंगे कहाँ हमें बाइंग अपॉर्चुनिटी मिली है और कहाँ हमें सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिली है। सो आपको और भी बेटर आइडिया है। तो हम जो पहला मंडे है उसकी बात कर ले तो मंडे मार्केट ओपन हुआ ग्रीन में, मतलब गैप अप के साथ ओपन हुआ और उसकी पहली कैंडल बना दी आपकी हैमर। बहुत ज़्यादा गैप नहीं था इसलिए हम इसको लेके जाएंगे। अगर बहुत ज़्यादा गैप है तब आपको ये यूज़ नहीं करना है। और स्टार्टिंग है, आपको बहुत ज़्यादा गैप भी लग रहा है तो यूज़ मत करो, समझ गए। तो पहली कैंडल आपको हैमर टाइप देखने को मिली है, उसमें हम कलर नहीं देखेंगे। सो हैमर है तो हम इसको बुलिश कैंडल मानते हैं। तो ये बुलिश कैंडल है, तो अभी हमें स्टॉक कैसे सिलेक्ट करने, तो सिंपल सी बात है, हमें स्टॉक सिलेक्ट करने हैं गैप डाउन वाले। तो इसका मैंने स्क्रीनशॉट लेके रखा है, तो आप देखिए ये मंडे का स्क्रीनशॉट है।
और उसमें गैप डाउन वाला स्टॉक एक ही हमारे क्राइटेरिया में सिलेक्ट हो रहा था जो नियर अबाउट डेढ़ परसेंट था। तो इसको हम देखते हैं कि चार्ट के अभी ये कैसा इसने परफॉर्म किया। तो अब हम आ चुके हैं टाटा केमिकल के चार्ट के ऊपर। तो आप इधर देख रहे हो तो आपको इधर प्रॉपर क्या है कि एक अच्छी बॉडी वाली कैंडल नहीं मिल रही थी, लेकिन ये भी एक हैमर टाइप है, ये भी बुलिश साइन होता है। तो एक बार आप जब क्या है कि एक प्रॉपर एक टाइम स्पेंड करोगे तो आप ऐसे भी एंट्री ले सकते हो, लेकिन अगर आप स्टार्टिंग है तो मेरे हिसाब से अच्छी बॉडी वाली और कम से कम शेडो हो वही स्टॉक सिलेक्ट करिए। और इसमें देखिए ये क्या है कि हैमर था, तो उसके हाई के ऊपर अगर आपने बाय किया होता फिर भी आपको क्या है कि प्रॉफिट हो जाता, क्योंकि हम इसमें स्टॉप लॉस शिफ्टिंग के साथ वर्क करेंगे। सो वो भी देख लेते कि कैसे आपको इसमें स्टॉप लॉस शिफ्ट करना है। तो सिंपल सी बात है, आपका जब स्टॉक एक बार अपर जाके नीचे आए, देखो ये नीचे आए, फिर से अगर ये अपर जाता है अपने हाई के पास पहुंच जाता है या इसको ब्रेक कर देता है, तो आपको क्या करना है, जो ये लो बना रहा था इसके थोड़ा नीचे आपको स्टॉप लॉस लगा देना है। समझ गए, आपने इधर स्टॉप लॉस लगाए, अगर ये स्टॉप लॉस हिट हो जाता है तो निकल जाना है, अगर हिट नहीं होता है तो आगे इसको कंटिन्यू करना है। फिर से ये पर गया, नीचे आए, तो अभी क्या कहिए ये हाई के पास तो नहीं गया है, फिर भी अगर अगर मान लेते कि ये हाई के पास चला गया या इसको ब्रेक कर दिया, तो आपको क्या है कि इसके नीचे स्टॉप लॉस शिफ्टिंग कर देना है। फिर से अपर गया, नीचे आए, फिर से ये थोड़ा अपर गया, या तो क्या कीजिए इसके नीचे स्टॉप लॉस शिफ्टिंग कीजिए या तो इसके नीचे। एक बार वो हीट हो जाए तो निकल जाओ, जितना भी प्रॉफिट हो रहा है वो लेके निकल जाओ। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप क्या है कि एक बार प्रॉफिट में थे, एक अच्छा खासा वन जेम वन का प्रॉफिट मिल गया था और उसके बाद आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया, समझ गए। तो एक बार अगर ये क्या है कि प्रॉफिट देना स्टार्ट कर दे, वन जेम वन के पास पहुंच जाए, एक अच्छा सा प्रॉफिट दे दे, बाद में आपको स्टॉप लॉस शिफ्टिंग करना पड़ेगा। आप अपना चार्ट देख के स्टॉप लॉस शिफ्टिंग कर सकते हो। तो ये था मंडे का। अभी हम इसके बाद का एग्जाम्पल देख लेते हैं, ट्यूसडे का एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो आप देखो ट्यूसडे की जो कैंडल थी वो एक अच्छी कैंडल थी। सो अभी हमें क्या स्टॉक सिलेक्ट करने हैं, जो गैप डाउन वाले स्टॉक हो। तो अभी हम देखते हैं कितने स्टॉक ऐसे हैं जो गैप डाउन थे। तो आप देख रहे हो तो इसमें क्या है कि अगर हम वन परसेंट ले तो ये तीन स्टॉक ऐसे थे जो गैप डाउन वाले थे, समझ गए। एक था नौकरी, एक था विप्रो, एक था इन्फोसिस। तो ये तीनों स्टॉक हम एक बार चार्ट पे देख लेते हैं, वहां देखते हैं कि ये तीनों स्टॉक में क्या हुआ था उस दिन। तो अभी हम आ चुके हैं नौकरी के चार्ट के ऊपर। तो आप देखिए ये तेईस तारीख की ये पहली कैंडल देखिए गैप डाउन, और उसके बाद पहली कैंडल देखिए। देखो ऐसी कैंडल आपको सिलेक्ट करनी है स्टार्टिंग में। अगर एक टाइम के बाद आप जा रहे हो तो जो ये था हमारा टाटा केमिकल वाला वो भी आप सिलेक्ट कर सकते हो, लेकिन हो सके आप स्टार्टिंग हो तो ऐसा स्टॉक सिलेक्ट करो। पहली कैंडल इतनी अच्छी, इसमें आपको क्या है कि कम शेडो दिख रहे हैं, ना के बराबर शेडो दिख रहा है, समझ गए। तो ये कैंडल के हाई के ऊपर आपको बाय करना है, इसके नीचे स्टॉप लॉस लगाना है। तो देखो स्टार्टिंग में आपको वन जेम टू मिल गया है। बहुत सारे ऐसे स्टॉक मिलेंगे जिसमें आपको क्या है कि एक मूवमेंट के साथ मिलेगा, सो आपको क्या है कि स्टॉप लॉस शिफ्ट भी नहीं करना पड़ेगा, डायरेक्ट आपका प्रॉफिट मिल जाएगा, समझ गए। सो ये था हमारा नौकरी। उसके बाद जो विप्रो था वो देख लेते, तो विप्रो में सर्च कर लेता हूँ।
अभी ये विप्रो का चार्ट देखिए, ये तेईस तारीख को ये देखो विप्रो में क्या है कि पहली कैंडल आपको अनडिसीजनल सा दिख रहा है, स्पिनिंग टॉप जैसा दिख रहा है और ज़्यादा शेडो कम बॉडी है, तो मेरे हिसाब से ये स्टॉक सिलेक्ट ना करो तो चलेगा। सो मान लेते कि हम इसको सिलेक्ट नहीं करते। इसके बाद जो हमारा इन्फोसिस था वो देख लेते, इसमें क्या हुआ, तो मैं सर्च कर लेता हूँ इन्फी, इसमें क्या हुआ वो देख लेते हैं अभी। तो ये सर्च आ गया, ये तेईस तारीख का कैंडल का दिन है। ओके, तो इसमें देखो सेम सिचुएशन टाटा केमिकल जैसा आपको इधर हैमर देखने को मिला है, तो प्रॉपर आपको इसमें हैमर तो देखने को मिला। अब ये आपको क्या है कि ज़्यादा स्टॉक मिले तो क्या है कि इसको इग्नोर कर सकते हो, समझ गए। अगर आपको क्या है कि कम स्टॉक मिले तो आप इसे यूज़ कर सकते हो। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मेरे को आज ट्रेडिंग करना है, मैं फ्री हूँ, तो आप इसे यूज़ कर सकते हो। लेकिन ज़्यादा स्टॉक मिले तो हो सके उतना अच्छी बॉडी वाले स्टॉक ही सिलेक्ट करो। तो अगर आप इसको सिलेक्ट करते तो आपको एक अच्छा प्रॉफिट होता, अगर नहीं सिलेक्ट करते तो उस दिन आपका नौकरी था ही। अभी हम इसके बाद का दिन देख लेते हैं, मतलब चौबीस तारीख वेनसडे को। तो वेनसडे को आप देख रहे हो तो निफ्टी की जो पहली कैंडल थी पाँच मिनट की, वो अनडिसीजनल थी, मतलब ये स्पिनिंग टॉप टाइप थी, तो इसमें आप एंट्री नहीं लोगे। आप एंट्री कब लोगे? जब आपको प्रॉपर कैंडल मिले तब, तो इसमें आपकी एंट्री नहीं होती। अब इसके बाद का जो हमारा दिन था ट्यूसडे, उसमें देख लेते तो ट्यूसडे में भी सेम गैप डाउन, ज़्यादा ही गैप डाउन हो चुका था और पहली कैंडल भी कैसी होगी आपकी अनडिसीजनल। अगर यहाँ ग्रीन होती तब आप जा सकते थे, लेकिन ये अनडिसीजनल स्पिनिंग टॉप है, सो आप इसमें एंट्री नहीं लोगे। इस दिन आपकी कोई भी एंट्री नहीं होगी इस स्ट्रेटेजी के बेस पे, समझ गए। अभी इसके बाद का जो हमारा दिन था वो देख लेते। छब्बीस तारीख फ्राइडे को भी देखोगे आप तो पहले कैंडल अनडिसीजनल, ज़्यादा गैप अप, इसको भी आप सिलेक्ट नहीं करोगे अपने ट्रेडिंग डे में, मतलब ये ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी इस दिन यूज़ नहीं होगी। क्यों? पहले तो गैप अप ज़्यादा है, दूसरा कि वहाँ आपको स्पिनिंग टॉप मिला जो अनडिसीजनल कैंडल है। अगर रेड कैंडल इधर मिल जाती प्रॉपर तब आप डाउन साइड के लिए जा सकते थे, लेकिन इस दिन आपका ट्रेडिंग नहीं होता इस स्ट्रेटेजी के ऊपर। आई होप ये intraday strategy आपको समझ में आ गई होगी। अगर नहीं आया समझ में तो एक बार फिर से जाइए पीछे, फिर से इसको प्रॉपर तरीके से देखिए, समझिए और उसके बाद ही आप अपने ट्रेडिंग में इसको यूज़ कीजिए और अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ शेयर भी किया कीजिए, सो उसको भी ये इसके बारे में पता चले। और दोस्तों ये वीडियो और ये intraday strategy आपको कहीं से भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर दिया कीजिए। अगर आप लाइक कमेंट करोगे तभी तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और ऐसे वीडियो आगे लेके आएंगे। सो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, गुड बाय, जय हिंद।